मनुष्य के रुदय में भय का सामराज्य रहता है सदा कभी संपत्ति के नाश का भय कभी अपमान का भय कभी अपनों से छूट जाने का भय इसलिए भय का होना सबको स्वाभाविक ही लगता है क्या कभी विचार किया है जो स्थिति अत्वा वस्तू भय को जन्द देती है क्या वहीं से वास्तव में दुखाता है नहीं ऐसा तो कोई नियम नहीं और सबका अनुभव तो ये बताता है कि भय धारण करने से भविश्य के दुख का निवारण नहीं होता भई केवल आने वाले दुख की कलपना मात्र ही है वस्तविक्ता से इसका कोई संबन्ध नहीं है तो क्या ये जानते हुए भी कि भई कुछ और नहीं केवल कलपना मात्र ही है इससे मुख्थ होकर निर्भई बन पाना क्या बहुत गढ़िन है अवस्चे विचार कीजेगा